हेलो एवरिवन वेलकम तो आर चैनल कुकिंग आफ्टर बैंकिंग और आज की रेस्पी है मलाई पालक पनीर इसे बनाने के लिए हमने लिया है आधा केजी पालक 200 ग्राम पनीर आधा चमच हल्दी आधा चमच कश्मीरी मिर्च आधा चमच गरम मसाला आधा चमच धनिया आधा चमच जीरा पाउडर और नमक आप अपने स्वात के अनुसार डाल सकते हैं साथ ही हमने लिया है दो बारिक कटे प्याज चार हरी मिर्च एक टमाटर एक इंच अद्रक का टुकड़ा और दस से बारा लसुन की कलिया तो चलिए हम मिलकर बनाते हैं मलाई पालक पनीर पालक में इतना पानी डालना है जितने में वो अच्छे से डूब जाए अब हमें इसे दो से तीन मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर बॉइल करना है ध्यान रहे हमें इसे जादा नहीं उबालना है अगर हम इसे जादा उबाल लेंगे तो पालक का हरापन नहीं रहेग पाला कब उबल चुका है इसे अब हम प्लेट में निकाल देंगे अब हम कड़ाई में एक चमट सरसो का तेल डालेंगे और उसमें हमने जो प्याज, अत्रक, लैसुन और मिर्ची काट कर रखा था वो डालेंगे और इसे एक से दो मिनिट तक फ्राई कर लेंगे अब इसमें हम टमाटर भी काट कर डाल देंगे और उसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे अब ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं तो अब हम इन्हें भी प्लेट में निकाल लेंगे और जब ये हलके ठंडे हो जाए तो इन सारी चीजों को मिक्सर जार में डाल कर इनका पेस्ट बना लेंगे अब उसी कड़ाई में हम एक चम्मच सरसो का तेल डालेंगे और साथी दो चम्मच के लगभग देसी घी डालेंगे अब उसमें डालेंगे थोड़ा गोटा जीरा और बाकी सारी मसाले जो हमने पहले दिखाया था वो डालेंगे और इन सारी मसालों को अच्छे से लो फ्लेम पर भूल लेंगे ताकि इनका कच्चापन निकल जाए अब हमने पालक और प्यास का जो पेस्ट बनाया था उसे भी कड़ाई में डाल कर अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक अब अपने स्वाद के अनुसार नमक कम ज्यादा डाल सकते हैं अब हमने जो पनीर काट कर रखे थे उसे इस पालक के पेस्ट में मिला देंगे और अब इन सारी चीजों को मिलाने के बाद इसे ढखकर लो फ्लेम पर पांच मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे अब हमने जोड़ देंगे अब हमारा पालक पनीर पक कर तयार हो चुका है तो इसमें दो चमच मलाई डाल कर मिला लेंगे हमारी रेसिपी बनकर रेडी हो चुकी है तो आए इसे सर्व कर लेते हैं इसमें हम एक चमच मलाई डाल कर गार्निश कर लेंगे तो लीजे बनकर तयार है मलाई पालक पनीर थांक यू फूर वाचिं को आए.